नमस्कार, मैं हूँ अंजलि वर्मा, आप देख रहे हैं khabar today news. आइए रुक करते हैं आज की बड़ी खबरों की तरफ। बिजनौर-हैंडीक्राफ्ट के गोदाम में लगी भयंकर आग, शॉर्ट सर्किट इस आग की बड़ी वजह बनी। आग से लाखों का कीमती सामान जलकर राख हुआ। वहीं अग्निशमन के कर्मचारियों ने बड़ी ही मुश्किल से इस आग पर काबू पा लिया है। ये मामला थाना नगीना के Luhari Sarai इलाके का है। वहीं दूसरी तरफ Bijnor में ही एक और अलग जगह पर शॉर्ट सर्किट से ही बिजली की तारों में भयंकर आग लगी। हाईवे पर लगी इस भयंकर आग से राहगीर बाल बाल बचे। ये मामला थाना नजीबाबाद के कोतवाली देहात मार्ग पेट्रोल पंप के पास का है। नजर डालते हैं अगली खबर पर। उत्तर प्रदेश में दूसरी बार मुख्यमंत्री की शपथ ग्रहण करने से ठीक एक दिन पहले सूबे में बाबा योगी आदित्यनाथ का बुलडोजर जमकर चला। जी हां, जिसके चलते पश्चिमी उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जनपद में भी गुरुवार को पुलिस द्वारा एक पचास हजार के इनामी डकैत के घर पर कुर्की की कार्यवाही करते हुए घर का सारा सामान जब्त कर घर को बुलडोजर से धराशाही किया गया। दरअसल नगर कोतवाली क्षेत्र के किदवई नगर निवासी प्रवेश सैफी उर्फ मल्लुक नाम का एक शातिर अपराधी मुरादाबाद के थाना बिलारी से एक डकैती के मामले में लंबे समय से वांछित चल रहा है, जिस पर मुरादाबाद पुलिस ने पचास हजार रुपयों का इनाम भी घोषित किया हुआ है, जिसके चलते आज मुरादाबाद और नगर कोतवाली पुलिस के द्वारा संयुक्त कार्यवाही करते हुए इस बदमाश के घर का सारा सामान जब्त कर घर को बुलडोजर से धराशाही किया गया है।
आज एक अपराधी है परवेज सैफी उर्फ मल्लू, जो कि कोतवाली नगर के हमारे किदवई नगर क्षेत्र का रहने वाला है, जो कि मुरादाबाद जनपद से लगातार डकैती के मुकदमे वांछित चल रहा है। थाना बिलारी के मुकदमे में लगातार वांछित है। आज इसकी कुर्की की कार्रवाई यहाँ पे की गई है। मुरादाबाद पुलिस और कोतवाली पुलिस के द्वारा ज्वाइंट रूप से यहाँ ये कार्रवाई की गई है, जिसमें इसकी जो सारी घर की जो भी इसका सामान था वो कुर्क किया गया है और जो इसका घर है उसको जो है तोड़ा गया है। ये जो कुर्की कार्रवाई है डकैती का मुकदमा जो कि मुरादाबाद का है, जिसमें ये पचास हजार का इनामिया भी है और लगातार फरार चल रहा है। डकैती का ये मुलजिम है, डकैती के मुकदमे में वांछित, ये कार्रवाई इसमें की गई है।
खबर है यूपी में, जहां बीजेपी सरकार आम लोगों को बेहतर स्वास्थ्य के लिए हर दिन नए कार्यक्रम चला रही है, मगर संभल में हेल्थ महकमा ही सरकार की मंशा को पलीता लगा रहा है। जी हां, ये ताज़ा मामला गुन्नौर सीएचसी से बुधवार को सामने आया है, जब एक्सरे करवाने के लिए लोगों को अस्पताल में दर बदर भटकते हुए देखा गया था। यहां घंटों तक बच्चे और बड़े परेशान रहे, मगर कोई जवाबदेही को तैयार नहीं था। दरअसल बिजली चली गई, फिर हेल्थ महकमे के जिम्मेदारों ने जनरेटर नहीं चलाया। मौके पर सही जनरेटर डीजल, एक्सरे मशीन और टेक्नीशियन मौजूद था, मगर जनरेटर कौन और क्यों स्टार्ट करे, ये बड़ा सवाल था। इस दौरान इन्वर्टर से चलाए जाने वाले मरीजों के पंखे भी अस्पताल कर्मियों ने बंद कर दिए, साथ ही कई लाइटें भी बंद कर दी, जिससे वहां अंधेरा हो गया। बाद में मीडिया कर्मियों ने जब वीडियोग्राफी शुरू की तो पोलियो वैक्सीन को ठंडा रखने के बहाने एक कर्मचारी ने जनरेटर चला दिया। करीब चार घंटे बंद रहने के बाद जब जनरेटर चला तब एक्सरे शुरू हुए। सीएचसी प्रभारी डॉक्टर पवन कुमार जहां इस दौरान सीट से नदारद थे, वहीं फार्मासिस्ट ने ऑफ कैमरा उन्हें ट्रेनिंग की वजह से अस्पताल से बाहर बताया। इस दौरान मरीज कितने परेशान रहे, आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं। बीच बाजार में एक मंचले की हरकतों से परेशान आकर एक लड़की ने उसकी चप्पल और तमाचों से जमकर पिटाई कर दी। जी हां, आरोपी मंचला लड़की के साथ छेड़खानी कर रहा था और अपने मोबाइल से उसकी फोटो खींच रहा था। लड़की ने बताया कि उसने मंचले के मोबाइल से अपनी कई फोटो डिलीट भी की। पिटने वाला युवक शहर का ही रहने वाला बताया जा रहा है। वहीं इस बवाल के दौरान मौके पर काफी भीड़ लग गई और पुलिस ने आकर आरोपी मंचले को पकड़ लिया। आपको बता दें, ये पूरा मामला नगर कोतवाली क्षेत्र के लैया मंडी से जुड़ा हुआ है, जहां एक मंचले को लड़की के साथ छेड़खानी करना भारी पड़ गया। लड़की बाजार में मोची की दुकान पर अपनी चप्पल सही करा रही थी। इस दौरान एक मंचला उससे छेड़खानी करने लगा और अपने मोबाइल से उसकी फोटो भी खींचने लगा। जब मंचला लड़की की फोटो खींच रहा था, इसी दौरान लड़की की नजर उस पर पड़ गई। फिर क्या था, लड़की ने मंचले की चप्पल और तमाचों से जमकर पिटाई कर दी। वहीं मारपीट का ये वीडियो अब सोशल मीडिया पर जमकर viral हो रहा है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे युवती उसके साथ छेड़खानी करने वाले मंचले को चप्पल और तमाचों से पिटाई करते हुए नजर आ रही हैं। स्थानीय लोगों की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और आरोपी मंचले को पकड़कर कोतवाली ले गई। उसके बाद मामला जाकर कहीं शांत हुआ। बढ़ते हैं अगली रिपोर्ट की तरफ, जहां वसुंधरा जोन के साइट चार में एक माफिया ने नगर निगम की सात हजार चौरासी वर्ग मीटर की भूमि पर कब्जा कर बैंकेट हॉल बना रखा था, जिसकी कीमत पचासी करोड़ रुपए है। आपको बता दें, अधिकारियों ने बुलडोजर चलाकर इसे ध्वस्त कर दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक सन उन्नीस सौ छियानवे से इस भूमि पर कब्जा था। रसूखदार होने के कारण बार-बार नगर निगम कार्यवाही करने से कदम पीछे खींच लेता था, लेकिन आज बुलडोजर ने इस अवैध निर्माण को ध्वस्त कर दिया। ये खाली जगह अब नगर निगम स्वास्थ्य विभाग के वाहनों की पार्किंग के लिए उपयोग में लाई जाएगी।
आज दिनांक 24 मार्च 2022 को गाजियाबाद नगर निगम की टीम के द्वारा वसुंधरा जोन में सौर ऊर्जा मार्ग पर महक पार्टी लोन जो अवैध रूप से गाजियाबाद नगर निगम की भूमि पर काबिज था, उनके खिलाफ कार्रवाई करके उस ज़मीन को कब्जा मुक्त कराया गया। ज़मीन का जो क्षेत्रफल है लगभग दस हज़ार वर्ग मीटर ज़मीन थी, जिसकी मार्केट वैल्यू 80 से पचासी करोड़ रुपए पाई गई है। आज उसको कब्जा मुक्त करा लिया गया है और अब वो गाजियाबाद नगर निगम के के अन्य कार्यों के लिए उपयोग में लाई जाएगी।
आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की सभी खबरों को देखने के लिए देखते रहिए khabar today news.